Hello guys, welcome back to my YouTube channel trading with Priyanka Kashyap. अगर आप अपनी चार्ट एनालिसिस को स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट आवर्स के दौरान जो कुछ भी बनता है वो सब कुछ हम आपको अपडेट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं कि मॉर्निंग में हमने आपको अपने सभी इंडेक्सेस के इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने आपको बता दिए थे और कल जिस तरीके से वीडियो में हमने आपको बताया था कि हम मॉर्निंग में गैप अप होने के बाद इस तरीके से ट्रेड लेंगे, तो ऐसे ही हमने आज यहाँ पर मॉर्निंग में अपनी ट्रेड को लिया था। Then कल हमने एक एक बी टी एस टी आपको बताया था और आपको देख सकते हैं इसने ट्वेंटी से वन ट्वेंटी फाइव का यहाँ पर हाई लगाया था। Then fin nifty में हमने आपको बता दिया था कि ये हमारा आज का गैप है और bank nifty में भी हमने आपको यहाँ अपडेट किया था ये हमारा गैप है, तो उसी के बेसिस पर अभी हमने आपको एक पुट पोजीशन यहाँ पर दी थी। Then bank nifty में हमने आपको बता दिया था shooting star candlestick pattern है। फिर निफ्टी में भी हमने आपको बता दिया था shooting star candlestick pattern है, जो अपसाइड हमने आपको ट्रेड दी थी एजुकेशन पर्पस के लिए, वो उसने यहाँ से हमारा काफ़ी ज़्यादा हाई लगाया। आप देख सकते हैं थ्री नाइन्टी का तो हमारा यहाँ से डायरेक्ट हाई था। फिर निफ्टी में भी आप देख सकते हैं कि सेवेंटी पॉइंट डाउन थी शूटिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न के बाद, और यहाँ पे हमने उसी के बेसिस पर अपने यहाँ पर अपनी ट्रेड को लिया था। Then उसके बाद हमने आपको बता दिया था कि हमारा bank nifty में थर्टी मिनट में मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न है, उसका यहाँ यहाँ से हाई जब ब्रेक हुआ था तो एट्टी पॉइंट अप थी हमारी bank nifty. उसके बाद सभी इंडेक्सेस हमारे यहाँ पर कंसोलिडेट थे, bank nifty भी, fin nifty भी, और then हमने लास्ट में आपको bank nifty में यहाँ पर hanging man candlestick candle pattern बताया था। और उसके बाद आपको पता है कि मार्केट यहाँ से हमारी डाउन साइड ज़रूर थी, बट उसका प्रीमियम बिल्कुल भी इंक्रीज नहीं हुआ था क्योंकि आज यहाँ पर Expiry थी, तो मार्केट ओवरऑल आज यहाँ पर सारा दिन ही कंसोलिडेशन में मार्केट ने निकाल दिया है। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप यहाँ पर sensex में कैसे ट्रेड लेकर चलेंगे, क्योंकि कल हमारी sensex की वीकली Expiry है और देखेंगे कि आपके लिए यहाँ पर ट्रेड किस तरीके से बन रही है। यहाँ देख सकते हैं कि sensex का हमारा डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है और आप यहाँ देखें तो one two three four five five days हो चुके हैं सिर्फ हमारा sensex यहाँ पर अप ट्रेंड में ही ट्रेड कर रहा है और मार्केट यहाँ से हमारी गैप अप ही ओपन हमारी डेली यहाँ पर हो रही है और आज भी यहाँ पर हमारा sensex था जो गैप अप ओपन हुआ था। तो कल के लिए हम देखते हैं कि आप यहाँ आपके लिए इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस और सपोर्ट हमारे लिए क्या रहेंगे, क्योंकि आज अगर डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर देखें तो हमारा कोई भी यहाँ से हमें साइन नहीं मिल रहा है कि मार्केट कल यहाँ से हमारी डाउन साइड आएगी, क्योंकि कोई भी हमारा यहाँ से कैंडल स्टिक पैटर्न या रिवर्सल हमारा पैटर्न नहीं है जिससे हमें ये लगे कि डाउन साइड आएगी। अगर फोर हार के टाइम फ्रेम पर आप जाकर देखें तो फोर हार के टाइम फ्रेम पर एक ज़रूर हमारा evening star candlestick pattern बना है, बट ये भी तभी एक्टिव होगा जब इसका यहाँ से लो ब्रेक होगा। अगर इसका लो ब्रेक हुआ तो then आपके लिए जो फर्स्ट टारगेट हमारा रहेगा वो सेवेंटी टू थाउजेंड रहेगा फोर हार के टाइम फ्रेम के बेसिस पर, क्योंकि हमारे फोर हार के टाइम फ्रेम पर भी हमारे जो पैटर्न बनते हैं बियरिश हो चाहे बुलिश हो, वो भी हमारे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा एक्टिव होते हैं, काफ़ी ज़्यादा वो फॉलो होते हैं। अगर इनका लो ब्रेक हुआ इस कैंडल स्टिक का तो आपको कल को ये डाउन साइड थोड़ी मार्केट नजर आ सकती है, बट ओवरऑल यहाँ से जो हमारा ट्रेंड है वो हमें यहाँ पर बुलिश हो रहा है वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी और डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी।
और आपको पता है कि कल हमारा ईयर का सबसे ज़्यादा लास्ट ट्रेडिंग सेशन है हमारा कल यहाँ पर। तो नेक्स्ट हमारी जो मार्केट ओपन होंगी वो न्यू ईयर के दिन यानी एक तारीख को ही हमारी ओपन होगी। तो कल यहाँ पर हमें दोनों साइड ही ट्रेड देखने को मिल सकता है, यानी सी साइड भी और पी साइड भी, दोनों साइड आपकी यहाँ पर ट्रेड लेकर आप अपनी ट्रेड को कर सकते हैं। तो चलिए सो ये ये देख लेते हैं कि रजिस्टेंस और सपोर्ट हमारे लिए क्या रहेंगे और आप यहाँ पर अपनी ट्रेड को कैसे प्लान करके चलेंगे आज के हिसाब से, क्योंकि प्रीवियस डे की मार्केट की एनालिसिस करके ही आप नेक्स्ट डे की ट्रेड को यहाँ पर अपना स्ट्रेटेजी बना सकते हैं कि कल अगर मार्केट इस लेवल पर हमारी ओपन हुई या मार्केट ऐसे ओपन हुई तो हम इस तरीके से ट्रेड को लेकर चलेंगे। तो चलिए फिर अब ये देखते हैं कि कल आप ट्रेड कैसे लेंगे लेवल के। तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट यहाँ पर हमारा रजिस्टेंस निकल कर आएगा वो हमारा रहेगा seventy two thousand four hundred eighty three का, then seventy two thousand five hundred eighty seven का और then seventy two thousand seven hundred ten का। ये आपके लिए कल को इम्पोर्टेंट हमारे रजिस्टेंस निकल कर आएंगे। अगर अपने यहाँ पर सपोर्ट की बात करें तो हमारे लिए रहेगा seventy two thousand two hundred fifty one का, then seventy two thousand one hundred thirty seven का, then seventy one thousand nine hundred ninety three का और then seventy one thousand eight hundred seventy two का। ये आपके लिए कल को इम्पोर्टेंट हमारे सपोर्ट निकल कर आएंगे। अब बात करते हैं कि आपको यहाँ पर ट्रेड कैसे लेकर चलना है। अगर मार्केट हमारे आज की इस रेंज के बीच में यानी seventy two thousand four hundred eighty three से लेकर seventy two thousand two hundred fifty one के, अगर इसके बीच में हमारी मार्केट कहीं पर ओपन होती है तो then आपको यहाँ से जब इसका ब्रेक होगा तो आपको यहाँ से एक एंट्री मिलेगी और जो कि यहाँ पर मार्केट को फास्ट अपसाइड लेकर जाएगी। इस लेवल अपसाइड का जो लेवल है ये आपके लिए सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग यहाँ पर रेजिस्टेंस का काम करने वाला है, क्योंकि आज ये लेवल हमारा यहाँ पर इसके अपसाइड मार्केट बिल्कुल भी हमारी होल्ड नहीं हुई तो, तो ये आपके लिए लेवल सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेगा। अगर मार्केट यहाँ पर थोड़ी देर कंसोलिडेट हो जाती है हमारी मॉर्निंग में और then अगर इसका ब्रेक करेगी तो एक फास्ट मूव आपको sensex में अपसाइड यहाँ पर नजर आएगा। अगर इसका ब्रेक वो डाउन साइड करती है तो then आपको यहाँ से जो हमारा पास ही हमारा सपोर्ट है seventy two thousand one hundred thirty seven का, तो ये आपके लिए एक स्ट्रॉन्ग यहाँ पर सपोर्ट का काम करने वाला है और यहाँ से आपको थोड़े से कुछ पॉइंट आप यहाँ से कैप्चर करके चल सकते हैं। लेकिन हाँ, अगर ये लेवल हमारा ब्रेक हुआ तो then आपको एक शार्प सेलिंग डाउन साइड नजर आएगी यहाँ पर ऑलमोस्ट 200 पॉइंट की। तो आप इस तरीके से अपनी यहाँ पर पुट पोजीशन को बनाकर चलेंगे। लेकिन अगर मार्केट यहाँ पर आपको गैप अप ओपन होती हुई नजर आएगी तो आप एक प्राइस एक्शन का वेट करेंगे, then आप अपनी एंट्री को बनाकर चलेंगे। आज हमने भी इसी तरीके से अपनी एंट्री को लिया था, एक प्राइस एक्शन का यहाँ पर वेट किया था, then हमने यहाँ से अपनी एक बाइंग पोजीशन बनाई थी हमारी bank nifty में भी और fin nifty में भी। तो कल भी आप इसी तरीके से अपनी ट्रेड को प्लान करके चलेंगे।
अगर गैप डाउन ओपन हुई तो हमने आपको बता दिया आपके लिए सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लेवल आपके लिए 71,872 का रहेगा। अगर यहीं से आपको मार्केट आवर्स के दौरान कोई बुलिश पैटर्न यहाँ पर आपको नजर आता है तो देन यहाँ से भी आप अपनी सी साइड आप डेफिनेटली यहाँ से जाएंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो please subscribe my YouTube channel और आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं जिसका लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you.